नमस्कार, मेरा नाम है अमिताभ और Drishti IAS की इस नई वीडियो में स्वागत है आपका। जलवायु परिवर्तन के खिलाफ दुनिया के प्रयासों का मूल्यांकन करने वाले CCPI 2025 पर आज हम चर्चा करेंगे। CCPI क्या है? तो यह है Climate Change Performance Index 2025। अब इसके माध्यम से हम देखेंगे कि इस परफॉर्मेंस इंडेक्स में भारत की स्थिति क्या रही है, साथ ही विश्व के जो अन्य देश हैं वो इसमें किस पायदान पर अपनी स्थिति को बरकरार रखने में सक्षम हुए हैं। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। आज इस टॉपिक के अंतर्गत जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक 2025 के बारे में हम बात करेंगे। इससे पहले कि वीडियो की हम शुरुआत करें, आपको बता देना चाहते हैं कि अब यूपीएससी का हब मुखर्जी नगर नहीं बल्कि नोएडा होगा। तो इसी दृष्टिकोण से देखते हैं, Drishti IAS मुखर्जी नगर की क्लासेज अब नोएडा में भी होंगी और इसका पता आप नोट कर सकते हैं, C-171/2, ब्लॉक A, सेक्टर-15, नोएडा, यूपी। अब नोएडा सेक्टर-15 मेट्रो स्टेशन के पास इसकी लोकेशन है। इसके संबंध में अगर विस्तृत जानकारी आप चाहते हैं तो इस नंबर पर आप संपर्क कर सकते हैं, जो कि नंबर आपको यहां पर दिख रहा होगा, 9311 406 440 पर आप संपर्क कर सकते हैं। तो दोस्तों, इस सूचना के माध्यम से हम बताना चाहते हैं कि Drishti IAS मुखर्जी नगर की क्लासेस अब नोएडा में शिफ्ट हो चुकी हैं। तो यूपीएससी की तैयारी अब मुखर्जी नगर में नहीं बल्कि नोएडा में होंगी। सबसे पहले वीडियो में चर्चा के पक्षों की बात करें तो चर्चा के पक्षों के अंतर्गत बिंदुओं को देख लेते हैं। बात हम खबर की करेंगे और साथ साथ बात करेंगे क्या है CCPI, इसको भी जानना जरूरी है क्योंकि CCPI से संबंधित सवाल अक्सर परीक्षा में पूछे जाते हैं। साथ ही क्या कहती है हालिया report, इस report में क्या वो स्थितियां दर्शाई गई हैं, उन स्थितियों को भी देख लेंगे। साथ साथ क्या है प्रमुख चुनौतियां, उन चुनौतियों को भी देखेंगे। भारत किस पायदान पर है, भारत की अगर बात करें तो भारत 2024 में सातवें पायदान पर था। वहीं अगर इस बार की बात करें, 2025 की बात करें तो वो किस पायदान पर है, इसको भी हम देखेंगे। 2023 में आठवें से भारत 2024 में सातवें पायदान पर आया था, जहां हमको प्रगति देखने को मिली थी। लेकिन क्या उस प्रगति, उस स्पीड को भारत बरकरार रख सका है, तो इसके अंतर्गत इसको भी समझने की कोशिश करेंगे। अंत में एक अभ्यास प्रश्न, जिसकी जिम्मेदारी हमेशा की तरह आपके ऊपर छोड़ेंगे कि आप इसका जवाब कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं। सामान्य अध्ययन प्रश्न पत्र 3 से जोड़ के इसको आप देख सकते हैं। बात सबसे पहले खबर की करते हैं तो खबर है India drops 2 places but remain among top 10 climate performance. अब देखिए, report ये कह रही है कि इंडिया ने टॉप 10 में जगह तो बना ली है, लेकिन वो कुछ पायदान पीछे चला गया है। इसका मतलब अपनी अगर प्रगति की लिहाज से अगर आप देखें तो भारत 2 पायदान नीचे खिसकता हुआ दिखाई दे रहा है। लेकिन अगर ओवरऑल देखा जाए तो भारत टॉप 10 में अपनी जगह बनाने में सक्षम हुआ है। तो ओवरऑल अगर वैश्विक रूप से तुलना करें अन्य देशों के हिसाब से तो हम कह सकते हैं कि स्थिति ठीक है, लेकिन इसमें और बेहतर प्रदर्शन की गुंजाइश है। और भारत की जो नीतियां हैं उसके हिसाब से यह कहा भी जा सकता है कि भारत हो सकता है आगे कुछ और बेहतर स्थिति अपनी बनाने में सक्षम होगा, लेकिन कुछ चुनौतियां हैं, उन चुनौतियों को हम इस खंड के माध्यम से देखेंगे। तो देखिए, सबसे पहले देखते हैं कि क्या होता है CCPI, अर्थात जो Climate Change Performance Index है, ये होता क्या है। तो देखिए, CCPI की जहां तक बात है तो ये 2005 से हर साल प्रकाशित होने वाली एक report है। इसको 2005 से ही हर साल प्रकाशित किया जाता है और इसके माध्यम से देशों के जलवायु संरक्षण को लेकर कैसे प्रदर्शन है, देशों द्वारा कैसा परफॉर्म किया जा रहा है, इस इंडेक्स के माध्यम से ये बात पता चलती है। उस पर नजर रखने के लिए ये report हमें मदद करती है। साथ ही साथ ये एक स्वतंत्र निगरानी उपकरण है और राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय जलवायु नीति में पारदर्शिता बढ़ाता है। इसका मतलब कि राष्ट्रीय स्तर पर और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जलवायु परिवर्तन को लेकर आपने क्या प्रगति की है, उस प्रगति को पारदर्शी तरीके से यह दर्शाता है, ये report दर्शाती है और देशों के जलवायु संरक्षण प्रयास और प्रगति की तुलना करने में सक्षम बनाता है। मतलब अलग-अलग देश जलवायु परिवर्तन के संबंध में, फॉर द एग्जाम्पल अगर ग्रीन हाउस गैसों का उत्सर्जन है तो उसमें किस देश ने कितनी प्रगति की है, अलग-अलग देशों से आप कंपेयर करके उनकी स्थिति को जान सकते हैं। तो ये report इस बात का द्योतक है। अब प्रकाशन संस्थाएं, जिससे अक्सर प्रीलिम्स में सवाल पूछ लिए जाते हैं, तो इसको प्रकाशित कौन-कौन सी संस्था करती है, तो देखिए इसमें जर्मन वॉच है, न्यू क्लाइमेट इंस्टीट्यूट है और क्लाइमेट एक्शन नेटवर्क इंटरनेशनल है। इन तीनों के द्वारा इसका प्रकाशन किया जाता है, ये report प्रकाशित की जाती है। साथ ही इसमें तिरसठ देश और साथ-साथ यूरोपीय यूनियन, यूरोपीय संघ मिलके इसमें ये मूल्यांकन ये करता किया जाता है इन देशों और यूरोपीय यूनियन को मिलाकर कि इन सभी में जलवायु परिवर्तन से लड़ने की दिशा में, जलवायु परिवर्तन को कम करने के लिए उसके शमन के जो प्रयास हैं उसमें किस प्रकार का परफॉर्म किया गया है, जो कि सामूहिक रूप से वैश्विक ग्रीन हाउस गैस उत्सर्जन के 90% से अधिक के लिए जिम्मेदार है। कौन जिम्मेदार है? तो तिरसठ देश और यूरोपीय यूनियन को, यूनियन को अगर मिला दिया जाए तो वैश्विक ग्रीन हाउस गैस का जो उत्सर्जन है वो 90% से अधिक यहां से किया जाता है। ऐसे में ये काफी महत्वपूर्ण हो जाता है। अब देखिए इसमें चार ऐसी श्रेणियां हैं, इन चार प्रमुख श्रेणियों के अंतर्गत इसका मूल्यांकन किया जाता है। इन चार प्रमुख श्रेणियों के अलावा इसमें चौदह संकेतक भी होते हैं। चार प्रमुख कौन-कौन सी श्रेणियां हैं अगर बात कर लें तो सबसे पहले श्रेणी है ग्रीन हाउस गैस की। ग्रीन हाउस गैस के उत्सर्जन को सबसे पहले देखा जाता है और इस उत्सर्जन में कमी लाने का प्रयास किस देश के द्वारा कितना बेहतर किया गया इसको आंका जाता है। तो पहली श्रेणी तो यही हो गई और इसका हम कह सकते हैं चालीस प्रतिशत मूल्यांकन का आधार इस आधार पर होता है। अर्थात हम कह सकते हैं अगर मान लीजिए आपको कोई पेपर आप दे रहे हैं तो उसमें जो चालीस फीसदी नंबर है आपको इस श्रेणी में दिए जाएंगे। ग्रीन हाउस गैसों का उत्सर्जन आप कितना कर रहे हैं उस आधार पर आपको यहां पर अंकन आपका किया जाएगा, आपको मार्किंग की जाएगी। दूसरा है नवीकरणीय ऊर्जा, Renewable energy की बात करें तो बीस प्रतिशत ये जिम्मेदार है, ये श्रेणी जिम्मेदार है। जैसे फॉर द एग्जांपल आप अगर रिन्यूएबल, Renewable energy की बात कर लें तो डेनमार्क का नाम इसमें लिया जा सकता है, जो कि अपनी ऊर्जा आवश्यकता पवन ऊर्जा के माध्यम से वो काफी हम कह सकते हैं Renewable energy के मामले में डेनमार्क अग्रणी है, क्योंकि पवन ऊर्जा से वो ऊर्जा प्राप्त करता है, नवीकरणीय ऊर्जा स्रोत से ऊर्जा प्राप्त करता है और इसमें काफी बेहतर उसने प्रदर्शन किया है। इसी तरह से ऊर्जा उपयोग, एनर्जी यूज, इसका भी कुल स्कोर का 20% इसका भी भारांक होता है, अर्थात 20% ये भी इसकी भी हिस्सेदारी होती है। अब ऊर्जा उपयोग की अगर बात कर लें तो अगर प्रति व्यक्ति कितना, कितनी ऊर्जा खपत हो रही है, आप ऊर्जा खपत को जितना कम करेंगे उतना अच्छा परफॉर्म करेंगे इस श्रेणी के अंतर्गत। जैसे कि जापान को अगर देखें तो ऊर्जा दक्षता के मामले में जापान काफी अग्रणी है, तो ऊर्जा उपयोग तीसरा हो गया। चौथा है जलवायु नीति अर्थात climate policy, ये भी कुल स्कोर का 20% कवर करता है। अर्थात climate policy आपकी क्या है, जैसे भारत की अगर आप बात करेंगे तो भारत में राष्ट्रीय सौर मिशन काफी उल्लेखनीय योगदान दे रहा है, उसके माध्यम से भारत जो है, इसके अलावा नेशनल इलेक्ट्रिक मोबिलिटी मिशन भी है। तो ये कुछ ऐसे मिशन हैं जो कि climate policy को दर्शाते हैं। तो climate policy आपकी कैसी है, आपके देश की उस पॉलिसी के अकॉर्डिंग आप कितना बेहतर परफॉर्म कर पा रहे हैं। तो ये चार वो श्रेणियां हैं जिसके अंतर्गत आपका मूल्यांकन किया जाएगा और फिर उस report में आपको इन्हीं मूल्यांकन के आधार पर आपकी जो आप किस पायदान पर हैं वो डिसाइड होता है। इसका उद्देश्य क्या है, तो उद्देश्य जलवायु संरक्षण के प्रयास और प्रगति के संदर्भ में विभिन्न देशों के बीच कंपेयर करके, तुलना करके उनकी स्थिति को दर्शाना है, पारदर्शी तरीके से ये बताना है कि जलवायु परिवर्तन की दिशा में ये देश कितने बेहतर तरीके से काम कर रहे हैं, चाहे वो ग्रीन हाउस गैसों के उत्सर्जन को कम करके, चाहे वो नवीकरणीय ऊर्जा का इस्तेमाल करके, या प्रति व्यक्ति ऊर्जा खपत जो है उसको कम करके, या जलवायु नीति का बेहतर तरीके से इंप्लीमेंटेशन करके। इन सभी आधारों पर इस बात का मूल्यांकन किया जाएगा। साथ ही साथ ये एक पारदर्शी व्यवस्था होती है और लोगों को जागरूक करने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है कि ये देश पिछले वर्ष इस नंबर पर था, इस देश ने उस देश की तुलना में बेहतर परफॉर्म किया, आगे और सुधार करने की आवश्यकता है। तो ये सारी बातें इसके माध्यम से जागरूकता बढ़ाने में भी सहयोग करती हैं। अब देखिए, ये प्रदर्शन सूचकांक जो है, जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक कहां पर जारी किया गया, तो वार्षिक यूएन जलवायु सम्मेलन जो कि अजरबैजान में हो रहा था, बाकू में, वहां पर इसकी घोषणा की गई है। जैसा कि आपको बताया गया, इसमें तिरसठ देशों और साथ साथ यूरोपीय यूनियन उसको लेके चौसठ। अब इसमें भारत का स्थान क्या रहा, तो भारत इसमें दसवें स्थान पर इस साल रहा, जो कि पिछले वर्ष की तुलना में, अगर पिछले वर्ष की बात करें तो पिछले वर्ष भारत सातवें स्थान पर था, अब ये दसवें स्थान पर है। फिलहाल अगर हम बात करें पिछले वर्ष के प्रदर्शन की तुलना में तो भारत की स्थिति थोड़ी खराब हुई है हम कह सकते हैं, लेकिन वैश्विक रूप से अगर देखें तो टॉप टेन में भारत अभी भी बना हुआ है, ये एक अच्छी बात है। और टॉप टेन में बने रहने का कारण ये भी है कि भारत ने कहीं ना कहीं जो प्रति व्यक्ति उत्सर्जन है और तेजी से बढ़ती नवीकरणीय ऊर्जा के प्रति अपना जो रुझान दिखाया है उसका इसमें बहुत योगदान है। विशेष रूप से हम राष्ट्रीय सौर मिशन को और इस तरह की योजनाओं को इसमें उसके योगदान को हम नकार नहीं सकते हैं। साथ ही भारत और यूनाइटेड किंगडम, इन दो की अगर बात कर लें तो जी ट्वेंटी देशों में ये उच्च प्रदर्शन करने वाले देशों की सूची में भारत और यूके शामिल हैं। इसके अलावा पहले तीन स्थानों की अगर बात करेंगे तो पहले तीन स्थान किसी को नहीं दिए गए हैं। इसका मतलब कि जो भी इसका क्राइटेरिया बनाया गया है उस क्राइटेरिया में पहले तीन स्थानों पर किसी भी देश को फिट नहीं माना गया है, इसलिए पहले तीन स्थान बिल्कुल खाली हैं। चौथे स्थान से रैंकिंग आपको मिलेगी तो पहले तीन स्थान के खाली रखने के बाद आपको दिखाई देगा कि कौन उसके बाद आता है, तो डेनमार्क उसके बाद अपना स्थान बनाता है। सबसे अंतिम पायदान की बात करें तो ईरान को सड़सठवां स्थान प्राप्त मिल, प्राप्त हुआ है। अब देखिए सड़सठवां स्थान, आप सोचेंगे कि केवल इसमें तिरसठ देश हैं, एक यूरोपियन यूनियन चौसठ है, तो सड़सठवां स्थान कैसे होगा? सड़सठवां स्थान इसीलिए हो गया कि पहले के तीन स्थानों को खाली छोड़ा गया है। उसके बाद सऊदी अरब और यूएई और रशिया क्रमशः नीचे से परफॉर्म करने वाले देश हैं। और सबसे बड़े उत्सर्जक के तौर पर अगर देखें तो चीन, चीन का स्थान क्या है, तो चीन पचपनवें स्थान पर है और अमेरिका की बात कर ले तो सत्तावनवें स्थान पर है। इस फिगर से और स्पष्ट होगा आपको। देखिए पहले के तीन स्थान खाली रखे गए हैं क्योंकि जो भी क्राइटेरिया है, चाहे वो ग्रीन हाउस गैसों के एमिशन का मामला हो, रिन्यूएबल एनर्जी का मामला हो, एनर्जी यूज का मामला हो या climate policy का मामला हो, इसके आधार पर जो परफेक्शन है वो किसी भी देश में ऐसा नहीं रहा कि उसको पहला, दूसरा और तीसरा स्थान दिया जाए। उसके बाद डेनमार्क है चौथे स्थान पर है, नीदरलैंड पांचवें पर है, यूके आपका छठे स्थान पर है, फिलीपींस सातवें पर है, आठवें पे आप मोरक्को को देख सकते हैं, नौवें पे नॉर्वे और दसवें पे इंडिया है। और पिछली बार भारत का स्थान क्या था, तो सातवां था, इसको आप याद रखेंगे। उससे पहले भारत की बात करें तो आठवें स्थान पर था और भारत ने पिछली बार प्रगति की थी, लेकिन इस बार वो थोड़ा सा नीचे खिसकता हुआ हमको दिखाई दे रहा है। अब भारत की क्या उपलब्धि है, तो भारत की अगर उपलब्धि की बात करें तो देखिए कम प्रति व्यक्ति उत्सर्जन, अर्थात अगर वैश्विक प्रति व्यक्ति औसत उत्सर्जन जो होता है उसकी तुलना में अगर भारत को देखेंगे तो भारत का प्रति सीओटी उत्सर्जन प्रति व्यक्ति आप देखें यहां पर 2.9 टन दिखाई दे रहा है, जबकि वैश्विक औसत कितना है, तो वैश्विक औसत आपको दिखाई देगा 6.6 टन, तो उससे काफी कम है। तो यहां पर भारत की स्थिति काफी बेहतर है, भारत का परफॉर्मेंस काफी बेहतर है। वहीं तेजी से नवीकरणीय ऊर्जा का जो विस्तार भारत में हो रहा है उसको इसका श्रेय दिया जाना चाहिए। भारत ने बड़े पैमाने पर सोलर पावर प्रोजेक्ट्स और रूफटॉप सोलर स्कीम की शुरुआत की है। इसके लिए भारत इस श्रेणी में बहुत अच्छा प्रदर्शन किया है और इस श्रेणी में उसने अच्छे अंक भी हासिल किए हैं। हरित ऊर्जा का लक्ष्य अगर भारत की आप देखें तो 2070 तक भारत का यह टारगेट है कि जो उत्सर्जन है तो उसमें जो विषाक्त, हम कह सकते हैं जो निष्कासन होता है, एमिशन होता है CO2 वगैरह का या ग्रीन हाउस गैसों का, और साथ ही उसका संतुलन वो करेगा। तो जो नेट जीरो हम कह सकते हैं उत्सर्जन प्राप्त करने का जो वादा किया है भारत ने कि वो नेट जीरो उत्सर्जन के लक्ष्य को प्राप्त करेगा कब तक, 2070 तक। नेट जीरो उत्सर्जन क्या है कमेंट बॉक्स में आप कमेंट करके बताएं, क्योंकि पिछले वीडियो में इसको विस्तार से एक्सप्लेन किया गया है। साथ ही 2030 तक भारत का यह लक्ष्य है कि 500 गीगावाट जो नवीकरणीय ऊर्जा क्षमता है उसको हासिल करने का लक्ष्य रखा गया है। नवीकरणीय ऊर्जा स्रोत से 2030 तक 500 गीगावाट अगर ऊर्जा क्षमता हासिल करता है भारत, तो ये निश्चित रूप से आगे आने वाले समय में इस report में और बेहतर स्थिति को दर्शाएगा। ऐसा लक्ष्य भारत के द्वारा तय किया गया। साथ ही साथ जो इलेक्ट्रिक वाहन है, परिवहन में हम कह सकते हैं प्रदूषण फैलाने वाले जो वाहन हैं उनका कम से कम प्रयोग किया जाएगा। विशेष रूप से जो टू व्हीलर्स हैं उसमें आप देखें इलेक्ट्रिक व्हीकल्स की संख्या इंडिया में बहुत तेजी से बढ़ रही है। तो इलेक्ट्रिक वाहन में खासतौर पर टू व्हीलर्स के क्षेत्र में प्रगति भी भारत की प्रमुख उपलब्धियों में हम उसको काउंट कर सकते हैं। लेकिन साथ साथ कुछ चुनौतियां भी हैं। ये चुनौतियां क्या हैं? चुनौतियां देखिए, सबसे प्रमुख चुनौती के तौर पर जिस बात को देखा जा रहा है वो ये है कि कोयले पर निर्भरता। अब देखिए, कोयला जहां दुनिया के अन्य देश हम देख रहे हैं जो कोयले पर निर्भरता को कम करने की दिशा में अग्रणी है, वहीं पर भारत की कोयले पर निर्भरता कम होती दिखाई नहीं दे रही है। साथ ही दुनिया के सबसे बड़े कोयला भंडारों में से एक है, क्योंकि विश्व के अगर 10 सबसे बड़े कोयला भंडारों में देखें तो भारत का स्थान भी है। अब ऐसे में उत्पादन बढ़ाने की योजना भारत तो बना रहा है, तो कोयले पर निर्भरता जब तक कम नहीं होगी तब तक हम इसका बेहतर परिणाम नहीं देख सकते हैं। क्यों? क्योंकि आप इसका उदाहरण देख सकते हैं चीन को। चीन कोयले पर अत्यधिक निर्भरता के कारण ही पचपनवें स्थान पर नजर आ रहा है। तो भारत अगर इसमें और ज्यादा सुधार करना चाहता है तो उसको कोयले पर अपनी निर्भरता को कम करना होगा। ऊर्जा दक्षता मानक की जहां तक बात है तो इसके लिए उसने नए मानक लागू तो किए हैं कि ये ऊर्जा दक्षता के मानक होने चाहिए, लेकिन अभी उसको इंप्लीमेंट नहीं कर पाया है। तो इस दिशा में कुछ पॉलिसीज भी बनानी होंगी कि कोयले पर अगर निर्भरता है तो उसमें कुछ ऐसे स्टैंडर्ड तय किए जाए जिससे कि कोयले पर निर्भरता के बावजूद इसमें थोड़ा सुधार देखा जा सके। अन्य देशों की अगर स्थिति को देखें तो यूनाइटेड किंगडम का आप उदाहरण ले सकते हैं कि कोयले के उपयोग को समाप्त करने और नए जीवाश्म ईंधन प्रोजेक्ट पर लाइसेंस को रोकने में उसका प्रदर्शन बेहतर हुआ है। तो यूके जो कि अच्छा परफॉर्म इसीलिए कर पाया है क्योंकि उसने कोयले पर अपनी निर्भरता को कहीं ना कहीं कम किया है। तो एक उदाहरण है। और चीन इसलिए पिछड़ा हुआ दिखाई दे रहा है, पचपनवें स्थान पर दिखाई दे रहा है, क्योंकि कोयले पर निर्भरता भी उसकी कम नहीं हुई है। ऐसा ही कुछ अमेरिका के संदर्भ में देख सकते हैं, सत्तावनवें स्थान पर है, वहां पर भी सुधार के प्रयास खूब हुए लेकिन वो सुधार नहीं दिखाई दे रहा है। तो कहीं ना कहीं भारत को अगर कोयले पर अपनी निर्भरता कम करनी होगी तब वो आगे आने वाले समय में और बेहतर परिणाम देखे जा सकते हैं। तो ये कुछ ऐसी चुनौतियां हैं जिसको दूर करने की आवश्यकता है। अभ्यास प्रश्न की तरफ चलेंगे, लेकिन आगे की राह क्या हो सकती है, वो कौन ऐसे प्रयास हो सकते हैं जिसको जिसमें हमको और बेहतर परिणाम देखने को मिल सके। तो देखिए, एक तो जलवायु अनुकूल हम फसल का प्रयोग करना शुरू कर दें। कुछ ऐसी फसलें हमारे यहाँ जो कि चाहे गर्मी हो, सूखा हो, बरसात हो, हर कंडीशन में वो सर्वाइव करती हैं। साथ ही साथ हम कुछ ऐसी ऐसे फॉरेस्ट जो वर्टिकल फॉरेस्ट आजकल काफी चलन में है, जो शहरी इमारतों को गर्मी और प्रदूषण दोनों से उससे रक्षा करते हैं, इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। कार्बन उत्सर्जन को वो कंट्रोल कर सकते हैं। जो कि वर्टिकल जो फॉरेस्ट होते हैं, आप देखेंगे कुछ ऐसे शहर हैं जैसे इटली का बोस्को वर्टिकल मिलान में जो इमारत है वहां पर इसको देखा गया है। वर्टिकल फॉरेस्ट को बहुत अच्छा एग्जाम्पल वो प्रस्तुत करता है।
ये एक ऐसा कदम हो सकता है। इसके अलावा जो फ्लोटिंग सोलर फार्म होते हैं, जो तैरते हुए सोलर फार्म हैं, अगर उसको हम ज्यादा से ज्यादा उसकी संख्या बढ़ाएं तो ये एक अच्छा कदम हो सकता है। जैसे केरल में बाणसुरा सागर डैम है, वो फ्लोटिंग सोलर फार्म का एक अच्छा एग्जाम्पल प्रस्तुत करता है। जलवायु बीमा मतलब आपदा के समय वित्तीय सुरक्षा प्रदान की जाए, ये भी एक अच्छा कदम हो सकता है। समुद्री शैवाल की खेती हो, जिसमें कि जापान ने एक अच्छा उदाहरण प्रस्तुत किया। इसके अलावा जलवायु स्मार्ट परिवहन हो, जैसे कि इलेक्ट्रिक व्हीकल्स पे ज्यादा से ज्यादा निर्भरता हम दिखा रहे हैं, ये एक अच्छी बात है, जिससे कि हम ऐसे जो व्हीकल्स हैं, ऐसे जो हम कह सकते हैं यातायात के साधन हैं, उनसे दूरी बना सके। जैसे नीदरलैंड का उदाहरण आप देख सकते हैं, वहां पर नीदरलैंड में जो साइकिल ट्रैक बनता है या साइकिल चलाने पर सब्सिडी दी जाती है, साइकिल के खरीदने पर दी जाती है, साइकिल ट्रैक को बनवाने में बनाने में ज्यादा से ज्यादा सरकार का हस्तक्षेप होता है। तो इस तरह के कदम उठा के हम इस दिशा में और बेहतर परिणाम पा सकते हैं। तो आगे की राह यह हो सकती है। अंत में अभ्यास प्रश्न की तरफ चलेंगे, जिम्मेदारी आपके ऊपर छोड़ते हुए। निम्न में से CCPI 2025 में प्रथम स्थान पर कौन सा देश है? विकल्प आपके सामने है, डेनमार्क, नीदरलैंड, स्वीडन या इनमें से कोई नहीं। तो उम्मीद है आप सही और सटीक जवाब जरूर देंगे। लड़ते रहें अपने लक्ष्य की ओर, बढ़ते रहें।
डियर व्यूअर्स, अपने एग्जाम की तैयारी को और बेहतर करने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।